एक दिन Sarpraj Katre और सरपू रिया नागिन के घर के सामने खड़े थे। हिस फिश फिश फिश, नहीं आई अभी, आधा घंटा हो गया, कब बे आ है। हिस फिश फिश फिश, जब तक वो आती नहीं तब तक तुम हमको जादू करना सिखाओगे। हिस फिश फिश फिश, ठीक है सिखाओ। हिस फिश फिश फिश, ओके मैं दो कदम आगे आता हूँ। Sarpraj Katre जैसे ही दो कदम आगे आता है, ऊपर बैठा कौवा कल्लू कुमार उसके ऊपर टमटी कर देता है। हुई हुई हुई, बताओ हम जला दे बरमारी के, तुम्हारी बहू को खोद दे, हमारे ऊपर टमटी कर दई। कौवा वहां से निकलता है और जंगल पहुंचता है। काव काव, बेमटी खोद हमको सफेद शैम्पू गिराने का मन हो रहा है। कौवा पेड़ के पीछे जाके सफेद शैम्पू गिराता है। इकसठ बासठ तिरसठ, जे डरे बापू। अब कौवा कल्लू कुमार बहुत थक जाता है और उसको प्यास लग आती है। कौवा कल्लू कुमार बेमटी खोद वहां से उड़ता है और आसमान में उड़ ही रहा होता है कि उसके ऊपर टमटी गिरती है। वो देखता है तो Sarpraj Katre उसके ऊपर टमटी कर रहा होता है। हुई हुई हुई, हिस फिश फिश फिश, सही कहा, हमसे पंगा, बताओ हम जला गए। फिर कौवा कल्लू कुमार एक घर के पास आके रुक जाता है। वो देखता है कि घड़ा रखा है। वो पास जाकर अपनी चोंच घड़े में डालता है, लेकिन पानी बिल्कुल नीचे होता है तो वो पी नहीं पाता। अब उसको एक तरकीब सूझती है। वो घड़े में कंकड़ पत्थर के टुकड़े डालना शुरू करता है। दो तीन कंकड़ डालने के बाद वो थक जाता है क्योंकि वो सफेद शैम्पू गिरा के आया था। फिर उसको एक तरकीब सूझती है। देख क्या रहा है ब्रो, मैं चीम्स मटका हूँ और आपको एक बात और बताऊँ, बिल्कुल बगल में नदी भी है, लेकिन बेमटी खोद कौवा यहीं अपनी चाह मुद्दाएगा। हुई हुई हुई। इतने में कौवा वापस आता है और उसके हाथ में बिसलरी की बोतल होती है। देख क्या रहा है ब्रो, कौन कंकड़ डाले, इसीलिए मैंने पानी जोमेटो से ऑर्डर कर दिया। हुई हुई हुई।